हाई फ्रेंड्स विल्कम टू ऑनलाइन प्रप्रेशन विथार्थी एंड है प्यू नियर नया साल आप लोगों की जीवन में खुशी उमंग उशाह लेके आये नया साल की हार्दिक शुब काम नाये चली आज का वीडियो इस्टार्ट करते हैं आज का वीडियो है ये है यूपी बियट दो हजार पीस का जी हाँ यूपी में बियट जो होगा दो हजार बीस का जिसे यूपी बियट जॉइंट एंटरंस एक्जाम के नाम से जाना जाएगा यानि यूपी बियट ये दो हजार चलियाई पूरी इंफर्मेशन इस B8 के बारे में हम आपको देते हैं सभी कुछ हम बताएंगे लेकर उसकी पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए तो फ्रेंट साब देख रहे हैं यहाँ पे कि उत्तर प्रदेश B8 प्रवेश परिक्षा 2020 की प्रक्रिया फर्वरी 2020 में सुरूप की जाएगी यानि कि उत्तर प्रदेश में जो B8 होगा वो 2020 का यानि 2020 तो लगी गया है आज से तो फर्वरी में जो इसकी प्रोसेज हो स्टार्ट होगी UP B8 2020 के लिए जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा जो भी चात उत्तर प्रदेश में B8 का कोर्स करना चाहते हैं उन्हें UP B8 Joint Entrance Exam 2020 में सामिल होना होगा यानि कि एक इंटरंस exam यहाँ पे होगा B8 का और उसमें आपको सामिल होगा और सामिल होना होगा और साथ में आप उसको कौलिफाई करना होगा इस्टेट लेवल की प्रवेश परिक्षा है यानि इंटरंस exam है और जिसमें सफलता प्रात करने वाले शात्रों को ही B8 कोर्स में अडिमिसन दिया जाता है 2019 में UPB8J की परिक्षा कायोजन महात्मा जोतिवाप फूले रुहेल खंड विश्विद्याले बजली द्वारा किया गया था और UPB8 प्रवेश परिक्षा 2020 में सामिल होने के लिए शात्रों को सबसे पहले आवेजन पत्र भरने होते हैं आवेजन पत्र केवल वही चात्र भर सकते हैं जिनने योगता मापड़न्डों को पूड़ा किया गया हो यानि कि 2019 में जो B8 हुआ था तो जो एक एक एक्जाम जो कंडिक्ट करवाता है वो आपका महात्मा जोतिवाप फुले रुहल खंड विश्विद्या ले था लेकिन इस वार सा सुनने में आ रहा है कि यह जो है लखनो युनिवर्स्टि कराएगी ठीक है और यहां पे जो भी लिजविल्टी रखी गए उसी लिजविल्टी को आपको पूड़ा करना होगा लिजविल्टी क्या होगा जब नुटिफिकशन जारी होगा तब आपको ख इसे इड्मिट कार्ड आप कह लिजे जब आप एप्लाई करते हैं और अपलाउ करने के बाद आपको एड्मिट कारड दिया जाएगा और इसके बाद ही आप ज़ु है जिस तरह से सबiczम हों में जनरली होता है आप जो है इस एक्जाम में बैट सकेंगे ठीक है और उसके ब प्राने चाहतों के डमिसन दे जाएगा यहां पर चीज के लिए कर दूँ पहले तो ऐसा नहीं था इस वार रूल देखते हैं क्या होता है अधिया यह पर क्वालिफाई कर लेते हैं तो भी आप जो है डमिसन ले सकते हैं बियड में बस सीट देखनी होती ही कहां पर कितनी हैं तो आपको गवर्मेंट की तरफ से जो है कुछ यहां पर कोटे रखे जाते हैं कि फ्री में बियड होता है लेकिन वह मेरिट लिस्ट में सबसे हाजिस्ट मार्क्स लाने पर होता है ठीक है ना तो वह थोड़ा से यहां पर सभी के लिए पॉसिवल नहीं होता है तो यहा बिल्कुन सही है काउंसलिंग होती है वहां पर ही कालेश चोच करना होता है तो चली जैसे भी जो भी होगा ड्यूट फार्मेशन जैसे भी नोटिफिकेशन आएगा आप तक की इन्फार्मेशन पहुंचाई जाएगी आप जो है बने रही है इस चैनल से और जो है इसकी प करना चाहे रहे हैं यूपी से तो क्योंकि आप जब इसकी प्रेपरेशन पहले से करेंगे टाइम भी नहीं रहे गया दो महीने का टाइम आपके पास है फरवरी में नोटिफिकेशन आएगा और जहां तक है तो अप्रेल या में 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 इसकी एक्जाम से होते हैं अभी तक का जो रहा है तो प्रेपरेशन जो है तैयारी जो है आप करते रहे ताक कि आप इसे निकाल ले और बीएट कर सके आपको जो एक साल है वो भी बरबाद ना हो ओके तो चलिए फिर जैसे नोटिफिकेशन आएगी सब कुछ इंफार्मेशन आपको दी जाएगी तो वीडियो 365 दिन जो होता है वो आपके लिए एक मौका देता है एक नए दिन की तरह यानि 365 टाइम्स यानि मौके आपको मिलते हैं अब जीवन को आगे बढ़ाने के लिए चलिए फिन ने स्टूडियो साथ हम आपसे फिन मिलते हैं तब तक कि लेक्टर क्यार बाएं